Hello friends, welcome to your own channel how to. तो आज हम आपके लिए Chocolate Manufacturing Business के ऊपर एक बहुत ही शानदार वीडियो लेके आए हैं, जिसके अंदर हम आपको बताएंगे कि चॉकलेट्स की कितनी डिमांड होती है, क्या चीज़ें जाननी आपको बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है ये बिज़नेस को चालू करने से पहले, कौन सी मशीनरीज़ की आपको रिक्वायरमेंट होगी, कितना Investment आपको करना पड़ेगा, क्या रॉ मटेरियल्स रिक्वायर्ड होते हैं एक चॉकलेट की मैन्युफैक्चरिंग के लिए, कैसे आप Customers को टारगेट कर सकते हैं और उनसे सेल्स इंक्रीज कर सकते हैं, कितने एरिया में आपका ये पूरा प्लांट जो है Chocolate Manufacturing का वो सेटअप होगा, कितने Manpower की आपको ज़रूरत पड़ेगी, कितना प्रॉफिट आप अर्न कर सकते हो हर महीने, क्या लाइसेंसेस की आपको ज़रूरत होगी और क्या मार्केटिंग स्ट्रेटेजीज यूज़ करके आप आपकी सेल्स को बूस्ट कर सके। इन सारी चीज़ों के बारे में हम इस वीडियो में आपको इन डेप्थ नॉलेज देने वाले हैं, तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा and hit the bell icon. सबसे पहले बात करते हैं कि क्या चीज़ें आपको जानना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है इस बिज़नेस को चालू करने से पहले। बात करते हैं डिमांड की, तो चॉकलेट आजकल हर एक इंसान खाता है, या वो केक में यूज़ होता है या बेकरी आइटम्स में, पर चॉकलेट की डिमांड कभी कम नहीं होती है। सप्लाई की बात करें तो सप्लाई थोड़ी सी कम है इंडिया में, तो आप ये प्लांट को चालू करके बहुत ही अच्छा प्रोडक्शन करके आप सेल्स कर सकते हो। प्राइस की बात करें तो वो आप मार्केट रिसर्च करके आप उसके अकॉर्डिंग सेट कर सकते हो कि क्या प्राइस पे आपका जो चॉकलेट का एक स्लैब है या एक पीस है वो मैन्युफैक्चर होता है और आप कितने में उसको सेल कर सकते हो, क्या प्रॉफिट मार्जिन आपको रखनी चाहिए, क्या क्वांटिटी और क्या क्वालिटी मेजर्स लेनी चाहिए, ये सारी मार्केट रिसर्च आपको करनी चाहिए इस बिज़नेस को चालू करने से पहले। और एक प्रॉपर बिजनेस प्लान बनाना चाहिए आपके बजट को ध्यान में रखते हुए कि आपका बिजनेस को स्मॉल स्केल, लार्ज स्केल या मीडियम स्केल पे आप एक्सपांड कर सकते हो। तो ये सारी चीज़ें आपको आपके बजट के हिसाब से प्लान करनी पड़ेगी। बात करते हैं टाइप्स ऑफ चॉकलेट की, तो white chocolate, dark chocolate, milk chocolate, semi sweet, bitter sweet chocolate, compound chocolate, बहुत सारी अलग-अलग टाइप्स की चॉकलेट की मैन्युफैक्चरिंग आप कर सकते हो आपके बजट को ध्यान में रखते हुए। आप इन सारे जो भी चॉकलेट के टाइप्स है उन सबका भी प्रोडक्शन कर सकते हो या पर्टिकुलर चॉकलेट का भी प्रोडक्शन कर सकते हो। ये सारी चीज़ें आपके मार्केटिंग स्ट्रेटेजीज और आपका कितना प्रोडक्शन और आप कितनी सेल्स कर सकते हो, इन सारी चीज़ों पर टोटली डिफर करेगा। तो ये सारी चीज़ों का आपको प्रॉपर प्लान बनाना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है।
अब बात करते हैं रॉ मटेरियल्स की, तो spatula, essence, choco chips, nuts, dry fruits, chocolate compound, chocolate mould जो सिलिकॉन मटेरियल का होना चाहिए और पैकेजिंग मटेरियल्स, ये सारे रॉ मटेरियल्स की आपको ज़रूरत होगी चॉकलेट मैन्युफैक्चरिंग के लिए और पैकिंग के लिए। तो आप उस हिसाब से ये सारी चीज़ें को मार्केट से बाय कर सकते हो या ऑनलाइन भी बाय कर सकते हो। ये सारी चीज़ें आपके जो भी कन्वीनियंस है उसके ऊपर टोटली डिपेंड करेगी कि आपको कहाँ से कितने सस्ते में ये सारे रॉ मटेरियल्स मिल रहे हैं। बात करते हैं मशीनरी की, तो मिक्सर, मेल्टर, टेम्परेचर कंट्रोलर और रेफ्रिजरेटर्स की आपको ज़रूरत पड़ेगी इस बिज़नेस को चालू करने के लिए। तो ये सारी मशीनरीज की कॉस्ट और कितना Investment आपको करना पड़ेगा उसके बारे में हम आगे आपको बताने वाले हैं। और इतनी ही सी मशीनरीज की आपको रिक्वायरमेंट होगी। ये सारी मशीनरीज आप आपके बजट के हिसाब से, मतलब semi automatic, fully automatic, manual machines, उस हिसाब से आप देख सकते हो और उस हिसाब से ही आपका जो लेबर का जो रिक्वायरमेंट होगा वो टोटली डिफर करेगा। बात करते हैं Investment की, तो कैपिटल की अगर बात करें तो अस्सी हज़ार से तेरह लाख तक का कैपिटल आपको रिक्वायर्ड होगा ये बिज़नेस को चालू करने के लिए। और वर्किंग कैपिटल की बात करें तो तीस हज़ार से सात लाख का वर्किंग कैपिटल आप रख सकते हो और ये Investment भी टोटली डिफर करेगा आपके बिजनेस मॉडल के ऊपर और आपकी जो मशीनरीज है और लेबर का जो कॉस्ट है उन सारी चीज़ों पे ये Investment डिफर करेगा। बात करते हैं Customers की, तो कोई भी बिजनेस में Customers बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं क्योंकि उससे ही आपकी सेल्स को बूस्ट मिलेगी और आपका बिजनेस बहुत ही अच्छा रन कर सकता है। तो सबसे पहले आप आपके जो ये प्रोडक्शन है उसको wholesalers, distributors, retailers, stores, online platform, cafes, restaurants, यहाँ पे आप सेल कर सकते हो। सेक्टर्स की अगर बात करें तो फूड प्रोसेसिंग सेक्टर्स और बेकरीज में भी आप इसकी सप्लाई कर सकते हो और कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे भी आप काम कर सकते हो। मतलब कैसे किसकी रिक्वायरमेंट है, अगर किसी को बल्क में प्रोडक्शन चाहिए और उसे स्पेसिफिक टेस्ट और स्पेसिफिक कलर की चॉकलेट्स चाहिए तो आप उस हिसाब से भी उन्हें प्रोडक्शन करके दे सकते हो अगर आपको आपके बजट में सेट होता हो तो। तो ये सारी चीज़ों से आप आपके जो ये प्रोडक्शन है उसको इंक्रीज़ भी कर सकते हो और आपकी सेल्स का बूस्ट भी आपको मिल सकता है, जिससे आपका जो प्रॉफिट मार्जिन है वो बढ़ सकता है। तो ये सारी चीज़ों का आपको ध्यान में रखना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है कि कैसे आप आपके Customers को टारगेट कर सके। अब बात करते हैं मार्केटिंग स्ट्रेटेजीज पे, तो आप personal selling, advertisement, sales promotion, direct marketing और पब्लिसिटी जैसे कुछ मीडियम्स यूज़ करके आप आपकी सेल्स को एक बहुत ही अच्छा बूस्ट दे सकते हो, जिससे आपकी जो प्रॉफिट की अर्निंग होगी वो बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाएगी। तो आप ये सारे मीडियम्स को आपके प्लान, आपके लोकल एरिया और बाकी चीज़ों को ध्यान में रखते हुए इम्प्लीमेंट कर सकते हो। ये मार्केटिंग स्ट्रेटेजीज यूज़ करके आप आपके जो टारगेटेड Customers हैं उन तक आसानी से पहुंच सकते हो और उन्हें बहुत ही अच्छा प्रोडक्ट सेल करके बहुत ही अच्छा अर्न कर सकते हो। तो आप ये चॉकलेट की मैन्युफैक्चरिंग करके इसे ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों जगह सेल कर सकते हो अलग अलग प्रॉफिट मार्जिन को रखते हुए, और इस हिसाब से आप आपके बिजनेस को एक्सपांड भी कर सकते हो। अब बात करते हैं एरिया की, तो हज़ार से पाँच हज़ार स्क्वायर फीट का एरिया आप मिनिमम ले सकते हो इस बिज़नेस को सेटअप करने के लिए। और ये टोटली डिफर करेगा कि आपका जो बिज़नेस है वो मीडियम या लार्ज स्केल बिजनेस है। Manpower की बात करें तो चार से दस लेबर्स की आपको ज़रूरत पड़ेगी। ये भी टोटली डिफर करेगा कि आपकी मशीनरी कौन सी है, मैनुअल, ऑटोमेटिक या सेमी ऑटोमेटिक, और क्या आपका बिजनेस मॉडल स्मॉल स्केल है, लार्ज स्केल है या मीडियम स्केल है। तो इन सारी चीज़ों पे एरिया और Manpower की रिक्वायरमेंट भी आपकी डिफर करेगी। तो इसलिए हमने स्टार्टिंग में ही आपको बोला था कि ये बिज़नेस को चालू करने से पहले कौन सी चीज़ों की ध्यान में रखना ज़रूरी है और क्या प्लान बना के आप इस बिज़नेस को इम्प्लीमेंट कर सकते हो, तो वो सारी चीज़ें आपको स्टार्टिंग में करनी पड़ेगी। अब बात करते हैं लाइसेंसेस की, तो business licence, state pollution control board से एनओसी लेटर, जीएसटी नंबर, एफएसएसएआई का सर्टिफिकेट और ट्रेडमार्क की आपको ज़रूरत पड़ेगी। तो लाइसेंसेस का भी अलग कॉस्ट होगा जो आपको पे करना पड़ेगा इन सारे लाइसेंसेस को एक्वायर करने के लिए। तो लाइसेंसेस भी बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा इस बिज़नेस को रन करने के लिए। अब बात करते हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ जो है प्रॉफिट। डिपेंड करेगा आपके प्रोडक्शन और बिजनेस मॉडल पे। उस हिसाब से अगर ऑन एन एवरेज हम आपको बताएं तो आप 25 टू 45 परसेंट का रिटर्न एक्सपेक्ट कर सकते हो हर मंथ का। तो आपको बहुत ही अच्छा प्रॉफिट हो सकता है इस बिज़नेस को रन करने के बाद। और आप आपके जो बजट है उस हिसाब से मशीनरी की क्वांटिटी भी डिफ़र कर सकती है। जैसे आपने एक मशीनरी से चालू किया और आपका प्रोडक्शन बहुत ही अच्छा चल रहा है और सेल्स भी, तो आप धीमे धीमे दो तीन चार आप मशीनरीज को भी इंक्रीज़ करके आपका बिजनेस का मॉडल है वो भी एक्सपांड कर सकते हो। तो हमने इस वीडियो में आपको सारी जानकारी दे दी है कि कितना प्रॉफिट आपको होगा, क्या मार्केटिंग स्ट्रेटेजीज आप यूज़ कर सकते हो, कौन से टारगेटेड Customers है, कौन से सेक्टर्स में आप कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे काम कर सकते हो, क्या रॉ मटेरियल्स की आपको ज़रूरत पड़ेगी, कौन सी मशीनरीज रिक्वायर्ड होगी, इन सारी चीज़ों के बारे में हमने आपको प्रॉपर नॉलेज दे दी है। फिर भी अगर आपको कोई भी डाउट्स हो तो आप हमें कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो please subscribe our channel, like, share, और अगर आपको डाउट्स हो तो आप हमें कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। Thank you.